नमस्कार my dear viewers and subscribers. Covid nineteen pandemic के इस lockdown में सिर्फ हम ही इमोशनली अनस्टेबल फील नहीं कर रहे हैं, हमारे बच्चे हमसे भी ज़्यादा इमोशनली अनस्टेबल फील कर रहे हैं। और इस lockdown में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों को चीयर अप करें। तो मुझे आज थोड़ा सा बाहर निकलना पड़ा इस lockdown में, क्योंकि मेरी बेटी बहुत ज़्यादा सैड फील कर रही थी, डिप्रेस फील कर रही थी। तो मैंने सोचा इसको छोटी सी कार राइड घर के आसपास ही घुमा के ले आऊँ। तो मैं जा रही हूँ अपनी बेटी के साथ। और ये जो आप एरिया देख रहे हैं ये Riyadh का डिप्लोमेटिक Quarters है। बहुत खूबसूरत है डिप्लोमेटिक Quarters. lockdown में कोई भी ट्रैफिक नहीं है, जैसा कि आप देख सकते हैं। सड़कें बिल्कुल खाली हैं, रोड्स एकदम सुनसान। लेकिन बाहर का नज़ारा देखकर फिर भी you feel better, क्योंकि 50 डेज़ से मेरी बेटी घर के अंदर ही है। थोड़ा बहुत हम उसको जो हमारा बैकयार्ड है उसमें घुमा देते हैं, थोड़ा सा घर के बाहर। लेकिन you know our children needs you know continuous outings constantly. वो चाहते हैं कि बाहर जाएं, पार्क्स जाना बिल्कुल बंद हो गया है। मतलब it's it's all together very different scenario for our children. और हम लोग तो एडजस्ट फिर भी कर लेते हैं, लेकिन बच्चों के लिए एडजस्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और मैं देख पा रही हूँ कि मेरी बेटी जो है मतलब काफ़ी अच्छा फील कर रही है। मतलब इतनी छोटी सी कार राइड में भी, वो शॉर्ट कार राइड है, it's not a very long trip कि कहीं हम लॉन्ग जा रहे हैं, घर के आसपास ही हम अपनी कार घुमा रहे हैं, लेकिन उसमें भी मेरी बेटी हैप्पी फील कर रही है। That's the good thing. Riyadh में अभी रमज़ान की वजह से थोड़ा सा ईज़ करा है lockdown. यहाँ पर जो मॉल्स हैं वो nine to five P M खोल दिए गए हैं, लेकिन इन मॉल्स में जो है सिर्फ एडल्ट्स ही अलाउड हैं, बच्चे अभी अलाउड नहीं हैं। And we have to all follow the social distancing norms. तो यही थी मेरी छोटी सी शॉर्ट कार राइड मेरी बेटी के लिए। और I hope आप सब लोग भी अपने घरों में सेफ़ होंगे और अपने बच्चों को भी सेफ़ रख रहे होंगे सब लोग। थोड़ा सा चीयर अप करने के लिए अपने बच्चों को I I don't think it's bad. तो see you all, bye bye.